आयोग चेर्मन सुनो पुकार जोही मामले हम लाचार 3014 स्टाफ नर्स की नियुक्ती मामले में नियुक्ती पत्र नमिलने से नाराज अभ्यर्थियों ने लोग सेवा आयोग गेट पर शांती पूर्वक प्रदर्शन कर रहे है स्टाफ नर्स परीक्षा में सफल होने के बाद भी नियुक्ती नमिलने से नाराज सेवा अभ्यर्थियों ने उत्तर प्रदेश लोग सेवा आयोग का घेराव कर विरोत प्रदर्शन किया अभ्यर्थियों का कहना है कि उत्तर प्रदेश लोग सेवा आयोग की तरफ से चल रहा है और हम लोग का यूपी पेसी स्टाफ ब्लस 2021 का 3 अक्टूबर को 2021 में एक्जाम हुआ था इसके बाद हम लोग का चार जन्वरी को फाइनल रिजल्ट भी आ गया था फरवरी में डीपी भी हो गया लेकिन उसके बाद से हम लोगों को जॉइनिंग के लिए सर नहीं क कि अव्यां मिल रही है आयो के पास हम लोग आये थे 12 मई को आयो ने बोला था हम लोग को 45 टे चाहिए तो उसके बाद तो हम लोग इंतजार कर रहे थे उसके बाद हम लोग का 45 डे भी हो गया अभी पूछते हैं यहां पर आते हैं सर कोई जबाब नहीं आता हम लोक लोग सेवा आयोग ने स्टाफ नास सिस्टर ग्रेड दो महिला पुरुष परीक्षा 2021 का आयोजन 3 अक्टूबर 2021 को आयोज़ित कराया था कई श्रेणियों के लिए आयोज़ित की गई इस परीक्षा में कुल 3014 अभ्यार्थी अंतिन रूप से चैनित हुए है प्रदर्शंकारी छात्रों का एक प्रतिनिधी मंडल सचेव से मुलाकात कर बाहर निकला तो बताया कि आश्वासन दिया है कि यथा शिक्र चैनित अभ्यार्थियों की फाइले लखनव भेज दी जाएंगी हमारी ज्वाइनिंग नहीं हो रही है छह महीने हो गए वेरिफिकेशन हुए इस्टाफ नर्स की ज्वाइनिंग तीन हजार चोदा पोस्ट हो की तफ किया यह ज्वाइनिंग आई थी अगस्ट जुलाई में आई थी हम लोग का पेपर तीन अक्टूबर को हो गया हर्सीं हे क्टूबर को हर्सीं हे क्टूबर क्янपस पैपर यह ज्वाइनिंग टूकरो हर्सीं हे क्टूबर कैप दीन आई तीन आर चक्पन no.